Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका थर्टी वन हो जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, ठीक है, जो कि आपसे पूछ रहा है कि क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस में अंतर, ठीक है, जो आपके क्रिस्टलीन solid होते हैं उनमें और आपके जो अमार्फस या Non crystalline solid, ठीक है, अमार्फस या Non crystalline solid, ठीक है, इन दोनों में आपको अंतर बताना है, ठीक है, क्रिस्टलीन और Non क्रिस्टलीन, इन्हीं को क्या कहते हैं, अमार्फस भी कहते हैं, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में क्या करना है, आपको अंतर बताना है, ठीक है। कह रहा है क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोसों में निम्न अंतर होता है, जैसे, तो अंतर लिखने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, पेज को दो बराबर भागों में बांट लेना है, ठीक है। एक तरफ क्या लिखना है, क्रिस्टलीय ठोस, दूसरी तरफ अक्रिस्टलीय ठोस, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें क्रिस्टलीय ठोस की, ठीक है, जो आपका क्रिस्टलीन solid होता है, इसकी अगर हम बात करें तो इसमें आपने क्या लिखना है, ठीक है, क्रिस्टलीन solid जैसे आपका डायमंड हो गया, ठीक है, क्या हो गया, डायमंड हो गया, क्वार्ट्ज हो गया आपका, ठीक है, माइका हो गया आपका, ठीक है, डायमंड हो गया, क्वार्ट्ज हो गया और माइका हो गया और आपका एलम हो गया। इसकी अगर हम बात करें, ठीक है, किसकी, अक्रिस्टलीय ठोस या Non crystalline solid की, ठीक है, तो इसमें जैसे आपका ग्लास हो गया, प्लास्टिक हो गया, जेल हो गया, ये सभी इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे, ठीक है। जैसे ग्लास हो गया आपका और आपका प्लास्टिक हो गया और आपका जेल हो गया, ठीक है। तो ये सब क्या है आपके क्रिस्टलीय ठोस है, अक्रिस्टलीय ठोस है, और ये क्या है आपके क्रिस्टलीय ठोस, ठीक है। मतलब इनको तोड़ने पर आपको क्रिस्टल मिल जाएंगे, लेकिन उनको तोड़ने पर क्या होगा, आपको क्रिस्टल नहीं मिलेंगे, ठीक है, छोटे छोटे टुकड़े प्राप्त नहीं होंगे और इनसे आपको छोटे छोटे, मान लो ये आपका है, क्या है, solid है, ठीक है, क्या है आपका solid, कैसा है आपका, क्रिस्टलीय solid है, ठीक है। जब आप इसको तोड़ोगे तो ये छोटे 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 टुकड़ों में बट जाएगा, लेकिन इनको तोड़ने पर ये अपने छोटे छोटे टुकड़ों में नहीं बटेंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये आपके क्रिस्टलीय ठोस हो जाएंगे, प्लास्टिक, ग्लास और जेल, और ये आपके क्या हो जाएंगे, क्रिस्टलीय ठोस, जैसे आपका डायमंड हो गया, क्वार्ट्ज हो गया, माइका हो गया आदि, ये आपके क्या हो जाएंगे, क्रिस्टलीय ठोस, ठीक है। तो सबसे पहले नंबर एक अगर हम बात करें क्रिस्टलीय ठोस की, तो कह रहा है क्रिस्टलीय ठोस के कणों कण विशिष्ट, विशिष्ट ज्यामितीय व्यवस्था में काफ़ी दूर तक होते हैं। जो आपके क्रिस्टलीय ठोस होते हैं या क्रिस्टलीय solid होते हैं, उनके कण जिनसे मिलकर आपका ठोस बना है वही क्या होते हैं, विशिष्ट ज्यामितीय व्यवस्था में काफ़ी दूर तक जो है होते हैं, ठीक है। ये क्या होंगे, एक रेगुलर अरेंजमेंट में बहुत दूर दूर तक जो है बंधे रहेंगे, ठीक है, कुछ इस तरह से, ठीक है। तो इनकी एक निश्चित जो है व्यवस्था होगी, ठीक है, इनके अरेंजमेंट की।
और नॉन क्रिस्टलीय अक्रिस्टलीय की बात करें तो कह रहा है कण निश्चित अवस्था में नहीं होते, इनके जो कण होते वो एक रेगुलर पैटर्न में नहीं होते हैं, ठीक है, एक निश्चित अवस्था में नहीं होते हैं, ठीक है। मान लो कुछ इस तरह से इनके जो है वो इनके जो कण होंगे वो एक निश्चित व्यवस्था में जो है नहीं होंगे, ठीक है, कुछ इस तरह से जो है आड़े तिरछे होंगे, ठीक है। तो इनका क्या होगा, रेगुलर अरेंजमेंट नहीं होगा, ठीक है, किसका, कंपोनेंट्स का। इसमें जो आपके कंपोनेंट्स होंगे या अवयवी कण होंगे, पार्टिकल्स होंगे solid के, वो क्या होंगे, एक रेगुलर व्यवस्था में होंगे, ठीक है, कुछ इस तरह से। मान लो दूसरा क्या हो जाएगा, कुछ आपका इस तरह से, इसमें इसमें नहीं होगा ऐसा, इसमें क्या होगा, मान लो आपका ये जा रहा है, फिर आपका ये आ जाएगा, कुछ इस तरह से। इसमें आपकी एक रेगुलर पैटर्न में जो है अरेंजमेंट नहीं होता है, ठीक है, कणों का। सेकंड, दूसरा अगर हम बात करें तो स्पष्ट गलनांक, जो आपके क्रिस्टलीय solid होते हैं या क्रिस्टलीय ठोस होते हैं, उनका जो गलनांक होता है वो कैसा होता है, स्पष्ट होता है, लेकिन इनका गलनांक कैसा होता है, अस्पष्ट गलनांक है, ठीक है। गलनांक कैसा होगा, अस्पष्ट होगा आपका अक्रिस्टलीय ठोस का, ठीक है। थर्ड पॉइंट, इसके भौतिक गुण जैसे विद्युत चालकता हो गया, विभिन्न दिशाओं में भिन्न भिन्न होते हैं, अर्थात विषमदैशिक होते हैं, ठीक है। तो क्रिस्टलीय ठोस की अगर हम बात करें, भौतिक गुण जैसे इनका भौतिक गुण क्या होगा, विद्युत चालकता, ठीक है, क्या, विद्युत चालकता। तो ये क्या होता है, विभिन्न दिशाओं में, ठीक है, सभी दिशाओं में, ठीक है, ऊपर भी नीचे भी और दाएँ भी बाएँ भी, ठीक है, कह रहा है दिशाओं में भिन्न भिन्न होते हैं या कैसे होते हैं, विषमदैशिक, ठीक है। तो इनमें जो चालकता होती है वो कैसी होती है, विभिन्न दिशाओं में भिन्न भिन्न होती है या विषमदैशिक होती है, ठीक है, किसमें, क्रिस्टलीय ठोसों में। अक्रिस्टलीय ठोसों की बात करें तो भौतिक गुणों में अपवर्तनांक हो गया, चालकता हो गया, यांत्रिकी शक्ति सभी दिशाओं में समान होती है, अर्थात समदैशिक होती है। सभी दिशाओं में ये जो गुण है इसके, अपवर्तनांक, चालकता, यांत्रिकी शक्ति, ये सभी दिशाओं में समान होगी, ठीक है, ऊपर नीचे दाएँ बाएँ, ठीक है, सभी दिशाओं में क्या होंगे, ये बराबर बराबर मात्रा में जो है फ्लो करेंगे, ठीक है। ठीक, तो ये कैसे होते हैं, समदैशिक, ठीक है, सभी दिशाओं में समान मात्रा में, ठीक है। अपवर्तनांक होगा तो सभी दिशाओं में कैसा होगा, समान होगा, ठीक है, और चालकता भी सभी दिशाओं में समान होगी, और उसकी जो यांत्रिक शक्ति होती है वो भी कैसी होगी, सभी दिशाओं में समान होगी, ठीक है, मैकेनिकल पावर, ठीक है। फोर्थ कह रहा धारदार तेज औजार से काटने पर क्रिस्टलीय ठोस दो टुकड़े होते हैं, ठीक है, क्रिस्टलीय ठोस के दो टुकड़े हो जाते हैं, ठीक है। अगर इसको धारदार तेज औजार से आप काटते हैं तो ये दो भागों में जो है बट जाता है, जिनके पृष्ठ तलीय होते हैं, ठीक है, जिनके जो पृष्ठ होंगे वो कैसे होंगे, सतह होंगी वो कैसी होंगी, तलीय होंगी, ठीक है।
लेकिन अगर हम इनकी बात करें अक्रिस्टलीय की, तो कह रहा धारदार औजार से काटने पर असममित पृष्ठ वाले टुकड़े प्राप्त होते हैं। जैसे हमने क्या पढ़ा था, प्लास्टिक पढ़ा था, और क्या पढ़ा था आपका गिलास पढ़ा था, और जेल, ये सभी क्या है आपके, सभी आपके अक्रिस्टलीय ठोस है, ठीक है। तो इनको अगर आप तेज धार वाले औजार से काटोगे तो टुकड़े प्राप्त होंगे, लेकिन कैसे होंगे, असममित वाले, ठीक है। दोनों बराबर बराबर भागों में जो है बिल्कुल नहीं बटेंगे, ठीक है। तो पृष्ठ वाले टुकड़े आपको प्राप्त होंगे, इनके पृष्ठ कैसे होंगे, असममित पृष्ठ होंगे, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट, क्रिस्टलीय ठोस को शीत, क्रिस्टलीय ठोस को का शीतलन वक्र कैसा होता है, असंतत होता है, ठीक है। जो आपके क्रिस्टलीय ठोस होते हैं उनका शीतलन वक्र मतलब उनको ठंडा करने पर एक जो कर्व मिलेगा, मतलब जितना ज़्यादा ठंडा करोगे क्या उतना ही ज़्यादा वो इकट्ठे होंगे या पिघलेंगे, तो इनके बीच में एक कर्व होता है, ठीक है। जितना ज़्यादा आप टेम्परेचर डाउन करोगे या ठंडक उत्पन्न करोगे तो क्या वो आपका जो ठोस है वो पिघलेगा, कितना पिघलेगा, टेम्परेचर के साथ साथ पिघलेगा या वेरिएशन होगा। अक्रिस्टलीय में कह रहा है अक्रिस्टलीय ठोसों का शीतलन वक्र कैसा होता है, कंटिन्यूअस, ठीक है। तो जो अक्रिस्टलीय ठोस होते हैं इनको अगर आप ठंडा करते हो या कूल करते हो बहुत ज़्यादा, तो इनका जो बीच में ग्राफ आता है वो कैसा आता है, कंटिन्यूअस आता है, ठीक है। इनका जो ग्राफ बनता है वो कैसा बनता है, कंटिन्यूअस बनता है, ठीक है। मान लो जितना ज़्यादा आपने टेम्परेचर करते जाना, कम करते जाना, ठीक है, यानी कि बहुत ज़्यादा कूल करते जाओगे, इसको ठंडा करते जाओगे, तो ये जो है धीरे धीरे कैसे होते जाएंगे, मेल्ट होते जाएंगे या पिघलते जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए इनको क्या कहते हैं, सुपर कूल्ड लिक्विड के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से, सुपर कूल्ड लिक्विड के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। सुपर कूल्ड लिक्विड के नाम से भी जानते हैं। जैसे आपने एग्जाम्पल पढ़ा होगा, जैसे बहुत पुरानी इमारतें होंगी उन पे जो उनकी खिड़कियों पे जो शीशे लगे होते हैं कांच के, ठीक है, वो देखा जाता है तो कुछ बहुत ज़्यादा शीतलन के बाद ऊपर मोटे और नीचे कुछ पतले हो जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, सुपर कूल्ड लिक्विड के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो ये तो था आपका अंतर किसमें, क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय ठोस में, ठीक है। क्रिस्टलीय ठोस के एग्जाम्पल और अक्रिस्टलीय ठोस के एग्जाम्पल हमने पढ़े थे दो तीन, ठीक है, उनको पढ़ लेना और नीचे लिख देना, ठीक है, इसके एग्जाम्पल और आपके क्रिस्टलीय ठोस के एग्जाम्पल, ठीक है। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए thanks for watching and share the video. और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें।